Hello hi guys welcome to Vinayak Believers classes. Okay so students मैंने लास्ट एक वीडियो डाला था विटामिन ए से रिलेटेड और उसी से रिलेटेड हाँ आज हम Question series करेंगे ताकि आपके लिए क्लियर हो जाए कि जो आपने पढ़ा था आपको कितना याद है। ठीक है सो चलिए स्टार्ट करते हैं test series of vitamin A. So first question है, विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? मैंने वीडियो में बताया था विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है, रेटिनोल। ठीक है, विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनोल। स्टूडेंट्स मैं इसमें वन लाइनर क्वेश्चंस लेकर आई हूँ, तो डायरेक्ट इसमें आंसर दिया हुआ है, ऑप्शंस नहीं दिए हुए हैं, तो आपको <clears throat> डायरेक्ट ही ये पढ़ना है ताकि जब पेपर करें तो आपको सीधा आपकी नज़र जो है वो आंसर पर ही जाए, ताकि आपको सोचने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि आंसर क्या है। ठीक है, कंफ्यूजन कंफ्यूजन नहीं होगी। सो चलिए नेक्स्ट Question करते हैं। विटामिन ए के आ, कितने प्रकार हैं? विटामिन ए के कितने प्रकार हैं? विटामिन ए चार प्रकार का होता है, मैंने वीडियो में बताया था। और वो चार प्रकार कौन से हैं? आपके रेटिनोल, ठीक है, एल्डिहाइड, रेटिनोइक अम्ल और उसके अलावा विटामिन ए टू। ठीक है, ये चार प्रकार होते हैं। वीडियो में जाइएगा, जिसने वीडियो नहीं देखा है वो वीडियो देख लीजिएगा, आपको सब अच्छे से क्लियर हो जाएगा। और जिन्होंने वीडियो देखा है I hope वो इस वीडियो को आराम से, ये क्वेश्चंस को आराम से सॉल्व कर पाएंगे। Okay, now the next question is vitamin A के प्रमुख कार्य कौन से हैं? विटामिन ए के प्रमुख कार्य की बात कर रहे हैं हम, तो विटामिन ए के प्रमुख कार्य देखिए, रोग प्रतिरोधकता में है इसका रोल, आंखों के स्वास्थ्य के लिए है, उसके अलावा इसमें प्रजनन अंगों के स्वास्थ्य के लिए है। तो ये जो तीन कार्य ये मैंने प्रमुख कार्य के अंदर लिया है इनको, उसके अलावा दो तीन और भी कार्य मैंने आपको वीडियो में बताए हैं। सो आप क्या कीजिएगा, वीडियो देखिएगा, उसमें आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। बेसिकली ये तीन जो काम है, रोग प्रतिरोधकता आंखों के स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है, प्रजनन अंगों के स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट चलते हैं, आपके एपिथेलियम ऊतकों में श्लेष्मा के कम स्राव होने पर होने वाली प्रक्रिया है। जब एपिथेलियम जो ऊतक होते हैं उसमें श्लेष्मा जब कम स्रावित होती है तो वो क्या होती है, श्लेष्मा स्रावित होती है, वो जीवाणुओं रोगाणुओं से क्या करती है, विषाणुओं से रक्षा करती है। और जब ये कम स्रावित होती है, और कम स्रावित कब होती है, जब विटामिन ए की कमी हो जाती है। विटामिन ए की कमी होने पर श्लेष्मा के कम स्राव से होने वाली जो क्रिया होती है उस क्रिया को आप क्या बोलते हैं, उस क्रिया को बोलते हैं केराटिनाइजेशन। क्योंकि इसमें क्या होता है, आंतरिक और बाह्य अंगों के रचना जो होती है उसमें परिवर्तन आ जाता है और उससे क्या बोलते हैं, केराटिनाइजेशन कहते हैं, जिससे जो अंग हैं वो कठोर हो जाते हैं, सूखे हो जाते हैं, ठीक है। सो ये है। उसके अलावा नेक्स्ट Question चलते हैं, वनस्पति स्रोत से विटामिन ए मिलता है। ओके, विटामिन ए वनस्पति स्रोत से हमें किस रूप में मिलता है? कैरोटीन के रूप में मिलता है या फिर कैरोटीनॉइड्स के रूप में मिलता है। तो और जो कैरोटीनॉइड्स है वो क्या होता है, शरीर में जाकर विटामिन ए में चेंज हो जाता है। तो हम जो वनस्पति स्रोत से जो हमें विटामिन मिलता है वो हमें मिलता है कैरोटीन के रूप में। ये स्टूडेंट्स छोटी छोटी चीज़ें हैं, आपको ध्यान में रखनी है। प्राणिज स्रोत से मिलने वाला, वनस्पति स्रोत से मिलने वाला विटामिन ए किस नाम से जाना जाता है, विटामिन ए का केमिकल नेम क्या है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, डब्ल्यूबीसी की कमी से होने वाला रोग है। डब्ल्यूबीसी की <clears throat> कमी से होने वाला रोग क्या है? ल्यूकोपेनिया। मैंने आपको बताया था कि श्वेत जो डब्ल्यूबीसी है उसको स्वस्थ रखने में भी विटामिन ए काम करता है, क्योंकि अगर विटामिन ए की कमी हो जाती है तो डब्ल्यूबीसी की भी कमी हो जाती है, और जब डब्ल्यूबीसी की कमी हो जाती है शरीर में तो ल्यूकोपेनिया नाम से रोग हो जाता है, ठीक है। आँखों के रोड्स या कॉन्स में पाया जाने वाला प्रोटीन, मैंने आपको बताया था आँखों में रोड्स और कॉन्स दो, उसके अंदर रोडोप्सिन, इसके अंदर आयोडोप्सिन पाया जाता है, ठीक है। तो आपके इसमें जो पाया जाने वाला प्रोटीन है वो कौन सा होता है? ऑप्सिन नामक प्रोटीन पाया जाता है। ये ध्यान रखिएगा, आंखों के रोड्स या कॉन्स में ऑप्सिन नामक प्रोटीन पाया जाता है। ओके, नेक्स्ट चलते हैं, विटामिन ए की कमी के प्रभाव क्या हैं। देखिए विटामिन ए की कमी हो जाती है तो उसके क्या-क्या प्रभाव होते हैं। इसके अंदर आपके बेसिकली जो दो बातें मैंने बताई हैं वो है आपके रतौंधी और फ्राइनोडर्मा। रतौंधी के बारे में मैंने आपको बताया था, उसके स्टेप्स होते हैं, जैसे कि सबसे पहले रतौंधी, ज़ेरोप्थैल्मिया, बायोटॉट स्पॉट्स, आपके xerosis conjunctiva, xerosis cornea, keratomalacia. So ये जो है रतौंधी के आगे स्टेजेस हैं जिसमें रतौंधी बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, और लास्ट की जो स्टेज होती है कैरेटोमलेशिया, इसके अंदर ये लास्ट स्टेज होती है जो कि आपकी अंधापन बोल सकते हैं, जिसमें आंखों की जो रोशनी है वो पूरी तरह से ख़त्म हो चुकी होती है, ठीक है। तो रतौंधी जो रोग है उसके अलग-अलग स्टेप्स हैं। ओके, तो उसके अलावा फ्राइनोडर्मा बताया था मैंने आपको, जो संवेद ग्रंथियां होती हैं उनका ठीक से कार्य ना करना, फ्राइनोडर्मा। उसके अलावा आपको जो कार्य में बताया मीन्स की प्रजनन शक्ति को स्वस्थ रखता है, तो अगर कमी हो जाएगी विटामिन ए की तो क्या होगा, प्रजनन शक्ति क्षीण हो जाएगी। तो ये ध्यान रखिएगा आप, ये सब छोटी-छोटी चीज़ें हैं, ठीक है। इसी तरह से Question आता है आपको, Question में आपको सिर्फ कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो Question चाहे कितना भी घुमा फिरा कर आ जाए आप इजीली उसको कर पाएंगे, कोई प्रॉब्लम ही नहीं आती है, ठीक है। सो <clears throat> चलते हैं नेक्स्ट Question. सो स्टूडेंट्स, आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक share subscribe करना नहीं भूलिएगा, ठीक है। आ, मेरे साथ बने रहिए, पढ़ते रहिए।
चलिए नेक्स्ट चलते हैं, प्राणित स्रोत से विटामिन ए मिलता है। प्राणित स्रोत से हमें विटामिन ए किस रूप में मिलता है? प्राणित स्रोत से मिलता है हमें रेटिनॉल के रूप में, ठीक है। जैसे कि इसके, जैसे आपके समुद्री मछलियाँ होती हैं, ठीक है, उसमें विटामिन ए हमें रेटिनॉल के रूप में मिलता है। आप जो आ, मिल्क है, आपके बटर है, है ना, इन सब चीज़ों से हमें जो विटामिन ए मिलता है वो रेटिनॉल के रूप में मिलता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट Question है, विटामिन ए की अधिकता का क्या प्रभाव होता है? विटामिन ए की कमी के हमने प्रभाव देखे, विटामिन ए की अधिकता का क्या प्रभाव होता है? अधिकता का प्रभाव होता है आपके हाइपर विटामिनोसिस, मीन्स कि अगर विटामिन ए की अधिकता हो जाए तो हाइपर विटामिनोसिस कहते हैं उसको। और उसके अलावा यकृत का बढ़ जाना, मीन्स कि जो लिवर है उसका साइज जो है नॉर्मल साइज से बड़ा हो जाता है। और उसके अलावा आंखों की जो रेटिना होती है, <clears throat> मैंने वीडियो में बताया हुआ है आपको, लास्ट वीडियो में विटामिन ए का वीडियो है, जिसने नहीं देखा आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा तो आपके लिए ये Question करना बहुत ईजी हो जाएगा, ठीक है, आपको इजीली समझ में भी आ जाएगा। उसके अलावा इसमें काम है इसका, आँख की रेटिना जो होती है उसमें ब्लीडिंग शुरू हो जाती है, रक्त स्राव होता है। सो ये दो तीन तरह के कार्य हम प्रमुख की बात करते हैं। और उसके अलावा पेपर में कुछ भी पूछा जा सकता है तो आपको याद होना चाहिए कौन कौन से काम हैं इसके, अधिकता का क्या प्रभाव है, कमी का क्या प्रभाव है, फंक्शंस क्या हैं, नेम्स क्या हैं, किस नाम से जाना जाता है, कहाँ से कौन सा विटामिन ए <clears throat> किस रूप में मिलता है, ठीक है। तो और लास्ट Question अगर आज आज के वीडियो का ये है लास्ट Question, इसमें आता है विटामिन ए का सक्रिय रूप कौन सा है। स्टूडेंट्स मैंने इसका आंसर नहीं लिखा है, इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। ये Question आपके लिए छोड़ा है मैंने, Question नंबर टेन, ठीक है। विटामिन ए का सक्रिय रूप कौन सा है मैंने वीडियो में बताया हुआ है, आप इजीली कर पाएंगे। स्टूडेंट्स क्वेश्चंस जो हैं पेपर में इसी तरह से आते हैं, आपको ज़्यादा से ज़्यादा ऑप्शन को उठाकर Question में डाल दिया जाएगा, Question में से उठाकर ऑप्शन में डाल दिया जाएगा, तो थोड़ा सा Question घूम फिर के आ सकता है। लेकिन अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है तो चाहे कितना भी Question घूम कर आए, कितना भी Question कंफ्यूजिंग तरीके से दिया हुआ हो, आप इजीली उसको कर पाएंगे, क्योंकि कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। सो स्टूडेंट्स ये था हमारा आज का वीडियो। मेरे साथ बने रहिए, पढ़ते रहिए और अपनी प्रिपरेशन करते रहिए। मेरा वीडियो अच्छा लगा हो लाइक share subscribe करना नहीं भूलिएगा। Thank you so much for watching my video. God bless you all. Bye.